नमस्कार दर्सकों धार्मिक चमतकार में आप सभी का स्वागत है भूत प्रेत क्या खाते हैं और कहां रहते हैं गरोण पुरान हिंदो धर्म के 18 महा पुरानों में से एक है जिसमें मृत्यू के बाद की स्तिती पुनरजर्म, कर्म, पाप, पुन्य, स्वर्ग, नरक और आत्म की यात्रा से संबंदित महत्मों जानकरी दी गई है इस पुरान में मृत्यू के बाद आत्मा की स्तिती और उसके मार्ग की चर्चा भी की गई है जिसमें भूत प्रेत और उनके जीवन के बारे में भी बिस्तरत रूप से बताया गया है भूत प्रेतों की स्तिती उन आत्म हत्या, आत्म हत्या या जिन्हें किसी बिसे समय पर किरिया कर्म नहीं मिला होता ऐसी आत्मा इस संसारों परलोक के बीच अठकी रहती हैं और उनकी मुक्ती नहीं हो पाती बे अपने अधूरे कारियों, इक्छाओं या पापों के कारण भटकते रहते हैं भूत प्रेत की प्रकरती सारी रिक नहीं होती, इसलिए उनके खाने पीने का कोई ठोस रूप नहीं होता जैसे कि इंसानों के लिए होता, लेकिन फिर भी गवर्ण पुरान और अन्धर्म गिरंतों में कुछ ऐसे माननेता हैं जो बताती हैं कि भूत प्रेतों की भूक और तिशनक किस प्रकार संतुष्ट होती है भूत प्रेतों को भोतिक सरीर नहीं होता, इसलिए भी किसी ठोस आहर को गरहन नहीं कर सकते कहा जाता है कि भी सुगंध, दूप, अगरवत्ती या अन्खात पधार्तों से निकलने वाली बायू को गिरहन कर सकते हैं इसके माध्यम से भी अपनी तिशना सांत करने का प्रियास करते हैं तामसी कुर्जा, गरुन कुरान के अनुसार भूत प्रेत तामसी कुर्जा को आकरसित करते हैं वि उन्हें स्थानों पर अधिक भटकते हैं जहां हिंसा, क्रोध और नकारात्मक भावनाय प्रवल होती हैं ये तामसिक और जाई उनके लिए भोजन का काम करती है और उन्हें तरप्त करती है प्रेत भोज, हिंदु धर में म्रत्यू के बाद किये जाने वाले इस रात कर्म में भूत प्रेतों के लिए बिसेस प्रकार के भोज का आयोजन किया जाता है इसे प्रेत भोज कहते हैं जो पिंडेदान के साथ किया जाता है ये भोजन मृत आत्माओं को समर्पित किया जाता है ताकि उनकी भुख सांथ हो सके और उन्हें मोक्ष प्राप्थ हो सके अधूरी एक्षाएं भूध प्रेतों की भुख केवल सारी रिकाहर की नहीं होती बलकि उनकी अधूरी एक्षाएं और भावनात्मक दिश्णा को भी दरसाती है उनकी एक्षाएं और लालच अधूरे रह जाते हैं और वे उन्ही एक्षाएं की पूर्ती के लिए भटकते र गरून पुरान और अंसास्त्रों के अनुसार भूद प्रेतों का कोई इस्थाई निवास नहीं होता है। बे अपनी इस्तिती, पापों और धूरी इक्छाओं के आधार पर वे विन इस्थानों पर भटक सकते हैं। कुछ प्रमुक स्थान जहां भूत प्रेतों के निवास की संभामना आधिक होती है। जैसे कि समसान भूमी, भूत प्रेतों का सबसे प्रमुक निवास समसान भूमी मानी जाती है। समसान में मृत्यू के बाद की सुद्धी क्रियाई की जाती है। कि बैात्माय, जो इस संसान में अधूरी रह गई होती हैं, संसान में भठकती रहती हैं, इसलिए कोई तांतरिक साधनाय और मंत्र संसान में ही किये जाते हैं, सूने और बीरान इस्थान गरुण पुरान में बताया गया है कि भूत प्रेत बीरान सूने और अधिरे इस्थान पर निवास करते हैं बूत प्रेत उनिस्थानों पर भी निवास करते हैं जहां अत्यादिक पाप और अधर्म की प्रवर्तियां होती हैं जैसे कि हत्या, हिंसा और नकार आत्मक्ता से भरे इस्थान उनका निवास उनिस्थानों पर भी हो सकता है जहां तामसिक और अधर्मिक कारी होते हैं कुछ आत्माएं जो अपने परिवार के साथ अधिक जोड़ी होती हैं वे अपनी म्रत्यों के बाद वे घर के आसपास ही भटकती हैं ऐसी आत्माएं अपने परिवार के सदस्यों से किसी प्रकार का संदिज देने या अपनी इक्छाओं को पूरा करनी की कोसिस करती हैं बे अपने परी जनों को और आकरसित हो सकती हैं, खास कर तब जब उनका अंतिम संसकर बिधिवत नहीं हुआ हो। कई बार आत्माएं उन व्यक्तियों के साथ जोड़ी रहती हैं, जिनसे वे जीवन काल में भावनात्मक रूप से जोड़ी होती हैं। ऐसी आत्माएं उन स्थानों पर अधिकतर रहती हैं, जहां वे अपने प्रिये जनों के साथ समय बिताती थी। उनके जानी के बाद भी उन जगों से दूरी नहीं बना पाती और भाई भटकती रहती हैं। गरुन पुरान में भूत प्रेतों से मुक्ती के फिविन उपाई भी बताए गए हैं। इनके अनूसा पिंड़ेदान, स्राद कर्म और अंधर्मिक अनुष्ठान भूत प्रेतों को सांती और मोक्ष दिलाने में सायक होते हैं। जैसे पिंड़ेदान और स्राद, पिंड़ेदान इक महत्मौन धार्मिक करिया हैं। जिसमें मृत आत्माओं को अर्पित करने के लिए भोजन, जल और अंसामगरी दी जाती हैं। इससे आत्मा को त्रपती मिलती हैं। और भै अपने अगले चर्मिक या मोक्ष के लिए आ मृख्ष की जिसा में ले जा सकता है। धार्मिक अनुष्ठान, कई धार्मिक अनुष्ठान जैसे कि यग, हवन और तीर्थियात्रा आत्माओं को सांती प्रदान करने में सायक होते हैं। इन अनुष्ठान से पवित्र उर्जा उत्पन होती हैं जो नकारात्मक आत्माओं कर्मों के परीणाम सोरूब के कैसे भिविन अवस्थाओं में होते हैं? बूत पृतों की तिशना केवल सारीरिक नहीं होती बलकि भाबनात्मक और मानसिक भी होती है और उनके निवास इस्थाण, उनके अधूरी कारियों और इक्षाओं के आधार पर निर्धारित होते हैं आपको गरुन पुरान के ये फैक्ट कैसे लगे कमेंट में जरूर बताईएगा और अभी तक आपने हमारे चैनल धार्मिक चमतकार को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजेगा धन्य बात